नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संचारी और दिल से स्वागत करती हूं आप सभी का मेरी YouTube channel EH cooking पर। आज मैं लेकर आई हूं आलू और capsicum यानी शिमला मिर्च की बहुत ही बेसिक एंड सिंपल एक सब्जी की रेसिपी, जिसको बनाने में आपको टाइम चाहिए मैक्सिमम टेन टू ट्वेल्व मिनट्स। बहुत ही बेसिक सामानों से आप इसको बना के रेडी कर सकते हो। रोटी, चावल, paratha, राइस किसी के साथ भी आप इसको एंजॉय कर सकते हो। पैन में हल्का सा ऑयल गरम करके मैं इसमें पहले डाल रही हूँ बड़ी। बड़ी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी आलू शिमला मिर्च की सब्जी में आप बड़ी डालिए, उससे क्या होता है सब्जी का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। तो बड़ी को गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे और बड़ी को निकालने के बाद उसी पैन में मैं डाल रही हूँ कटे हुए पोटैटो। पोटैटो को आप कोई भी शेप में काट सकते हो, किसी भी शेप में आप इसको काट सकते हो, लेकिन हल्का पतला काटेंगे तो पोटैटो जो है पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लेगा। ऊपर से मैं डाल रही हूँ हल्का सा नमक, ताकि नमक पोटैटो के अंदर तक बैठ जाए अच्छे से और आलू भी बहुत अच्छी तरीके से पक जाए। हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक, कलर चेंज होने तक हम आलू को फ्राई कर लेंगे। तो डेढ़ से दो मिनट में मीडियम फ्लेम में फ्राई करने में करने के बाद आप देख सकते हो आलू जो है बिल्कुल फ्राई होके रेडी हो चुका है। आलू को भी मैं निकाल लेती हूँ और अभी पैन में जितना ऑयल है उसी में ही आगे का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अभी कटी हुई शिमला मिर्च को भी हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। शिमला मिर्च और आलू ट्राई कीजिए एक ही शेप में काटने के लिए, उससे क्या होता है सब्जी का जो फाइनल लुक है वो बहुत ही बढ़िया आता है। और शिमला मिर्च को फ्राई करने के टाइम गैस का फ्लेम हम रखेंगे मीडियम। दो मिनट के लिए इसको हम भूनेंगे ऑयल के साथ, ताकि शिमला मिर्च का जो क्रंच है वो भी बना रहे। शिमला मिर्च एकदम सॉफ्ट हो जाएगा तो सब्जी खाने में मज़ा नहीं आएगा। और ऊपर से हम नमक बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, क्योंकि नमक डालने से शिमला मिर्च बहुत जल्द सॉफ्ट हो जाएगा, जो हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो शिमला मिर्च फ्राई हो जाने के बाद उसी ऑयल में मैं डाल रही हूँ जीरा और साथ में डाल दूँगी सूखी हुई लाल मिर्ची। हल्का सा भून लेंगे मसालों को। अभी तीन मीडियम साइज के प्याज को फाइनली चॉप करके मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। प्याज को आपको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक बहुत अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है मीडियम फ्लेम में। बहुत ही बेसिक रेसिपी है और बेसिक सामानों से हम इसको बना के रेडी कर सकते हैं। और विंटर का मौसम है, capsicum मार्केट में अभी बहुत अवेलेबल है, तो ये सब्जी को एक बार घर में डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा। तो प्याज भी बहुत अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है, सॉफ्ट भी हो चुका है और इसका जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है। अभी हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर। दो मीडियम साइज के टमाटर को मैं फाइनली चॉप करके रखी थी, वो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। टमाटर डालने से क्या होगा, टमाटर का जो खटास है वो भी सब्जी में आएगा और टमाटर डालने से क्या होगा, सब्जी पूरी तरीके से ड्राई नहीं बनेगा, हल्का मॉइस्ट रहेगा, तो खाने के टाइम और भी मज़ा आएगा। तो टमाटर डालने के बाद ऊपर से हम ढक्कन लगा देंगे और जब तक ना ऑयल सेपरेट हो और टमाटर अच्छी तरीके से गल जाए तब तक हमें इसको पका लेना है। मैक्सिमम डेढ़ से दो मिनट में आप देखेंगे टमाटर जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। इस टाइम में क्या कीजिए, स्पैचुला से टमाटर को हल्का प्रेस कर दीजिए ताकि ये और भी सॉफ्ट हो जाए, बिल्कुल और ऑनियन के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी इसमें मैं कुछ मसाला और डालूँगी, जैसे आधा चम्मच डाल रही हूँ जीरा पाउडर, एक चम्मच भर के डाल दूँगी धनिया पाउडर, साथ में डाल दूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अभी सारे मसालों को हमें बहुत अच्छी तरीके से एक मिनट के लिए भून लेना है। घर में तो आलू की सब्ज़ी हर घर में बनता है। एवरीडे मॉर्निंग में ऑलमोस्ट रूटीन है कि सब घर में रोटी चपाती पराठे के साथ आलू की सब्ज़ी एक ना एक बार तो बनता ही है। उसी में हल्का सा ट्विस्ट लगा के आप इसको बनाएंगे तो ये सब्ज़ी खाने में और भी मज़ा आएगा। तो थोड़ा सा पानी भी मैं ऊपर से डाली हूँ ताकि मसाला ना जले। और एक मिनट फ्राई करने के बाद आप देख सकते हो मसाला ने ऑयल अलग कर दिया है, मसाला से ऑयल छूट गया है। अभी फ्राई किए हुए पोटैटो को हम यहाँ पे डाल देंगे। आलू को हम पहले अच्छे से एक मिनट के लिए मसालों के साथ भून लेंगे। गैस का फ्लेम रहेगा बिल्कुल मीडियम। और एंड में हम डालेंगे शिमला मिर्ची, क्योंकि शिमला मिर्ची का क्रंच बरकरार रखते हुए आपको ये सब्जी को कंप्लीट करना है। आलू जैसे ही अच्छे से मसालों के साथ मिक्स हो जाए, फ्राई किए हुए बड़ी को क्रश करके हम डाल देंगे। बड़ी को इस टाइम में डालने से क्या होगा, टमाटर का जो मॉइस्चर है वो बड़ी एब्जॉर्ब कर लेगा, तो बड़ी भी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा, लेकिन बड़ी का जो क्रंच है वो बना रहेगा। तो आलू बिल्कुल पक चुका है। एंड में मैं इसमें डाल रही हूँ शिमला मिर्ची। बस इसको हल्का सा मिक्स कर देंगे। एक मिनट तेज फ्लेम में हम इसको मिक्स कर देंगे तो आपकी ये सब्जी बन के बिल्कुल रेडी हो जाएगा। होपफुली Aloo Shimla Mirch की ये चटपटी सी झटपट बनने वाली रेसिपी आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आने पे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना वैल्यूएबल कमेंट्स छोड़ के जाइएगा। फिर मिलती हूँ ऐसे कोई क्विक मेड रेसिपी के साथ। Take care, stay safe, stay healthy, bye bye, नमस्ते।